हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। लगातार बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर आप ऐसे ही क्वेश्चन कराओ जो पेपर में आ जाए। तो भाई साहब आप लोगों से विनती करता हूं कि ऐसा मुझे पता होता ना तो मैं केवल पंद्रह ही क्वेश्चन देता और उतना ही पढ़ाता जो आ जाए। तो ऐसा तो हो नहीं सकता है, जितना हो सकता है मुझसे पॉसिबल उतना मैं आपको करा सकता हूं, ठीक है। तो अभी इसके पहले मैंने पार्ट वन कराया जिसमें पंद्रह कराया था, आज भी कम से कम दस तो आपको करा ही दूंगा यहाँ पे, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, रिवीजन करेंगे, सुपर फास्ट रिवीजन। जैसे अभी ये फिंकलस्टीन अभिक्रिया कभी नहीं पूछा जाता था, लेकिन एक आध साल आया हुआ है। तो देखिए ये आपका एल्किल हैलाइड का अभिक्रिया है कि जब यह हैलाइड विनिमय है, हैलाइड विनिमय का मतलब होता है कि आप एल्किल हैलाइड से ही एल्किल हैलाइड बनाते हो, तब ये फिंकलस्टीन अभिक्रिया कहलाती है। अब इसी से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ देगा कि हैलाइड विनिमय की कौन सी अभिक्रिया है, मतलब वह कौन सी अभिक्रिया है जिसके माध्यम से एल्किल हैलाइड से एल्किल हैलाइड ही बनाया जाता है, ठीक है। तो यह हैलाइड विनिमय की अभिक्रिया है। एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड की अभिक्रिया एसीटोन या मेथेनॉल की उपस्थिति में सोडियम आयोडाइड से कराने से एल्किल आयोडाइड प्राप्त होता है, ठीक है। तो एक प्रकार से एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड को एल्किल आयोडाइड में बदलने के लिए क्रिया है, ठीक। तो अपन किससे कराते हैं? सोडियम आयोडाइड से। जैसे हमारा एग्जाम्पल यहां पर देखिए, एल्किल मतलब जैसे आपका एल्किल ग्रुप यहाँ पे सी एच थ्री है, ठीक। इसमें यदि क्लोरीन जोड़ दिया आपने तो ये मेथिल क्लोराइड है। इसकी क्रिया सोडियम आयोडाइड से कराएंगे बच्चों, सोडियम आयोडाइड से। किसके उपस्थिति में? मेथेनॉल। मेथेनॉल मतलब C H three O H, ये मेथेनॉल की उपस्थिति में हो रहा है। तो क्या होता है बच्चों, ये जो एन ए है वो सी एल को उठा ले जाएगा तो एन ए सी एल बना लेगा और आई जो है जुड़ जाएगा तो सी एच थ्री आई, तो ये आपका बन गया एन ए सी एल। तो ये फिंकलस्टीन अभिक्रिया है। फिंकलस्टीन में अभिक्रिया ध्यान रखना आपका एल्किल आयोडाइड ही बनता है। जैसे यहाँ पर आपका सी एच थ्री है तो मेथिल आयोडाइड बन गया। इसके अलावा भी मान लीजिए यहाँ पे सी टू एच फाइव और सी एल की जगह बी आर जोड़ देते, सोडियम आयोडाइड से ही क्रिया कराएंगे, ठीक है। बाकी वही उत्प्रेरक रहेगा सेम, चाहे आप एसीटोन ले लो C H three C O C H three, तो यहाँ पे बच्चों बी आर जो है एन ए को उठा कर ले जाएगा, ठीक है। तो बचेगा आपका सी टू एच फाइव और आपका यहाँ पे आयोडीन जुड़ जाएगा, एन ए बी आर अलग हो गया। तो ये आपका अभिक्रिया का प्रोसेस है, ठीक है। ये भी आपका एल्किल हैलाइड है, ये भी आपका एल्किल हैलाइड है, एल्किल हैलाइड दोनों है, इसलिए तो कहा जाता है हैलाइड विनिमय अभिक्रिया है, मतलब हैलोजन परमाणु के चेंज होने से दूसरा यौगिक बना देता है। तो ये हो गया बच्चों फिंकलस्टीन अभिक्रिया। अब आपको बार बार मैं कहता हूं कि जो बच्चा बेसिक से पढ़ेगा कोई क्लियर नहीं है, मुझे कोई बता दे कि लीजिए सर ये चालीस क्वेश्चन यही हंड्रेड परसेंट आएगा, तो ऐसा नहीं है। ऑर्गेनिक Chemistry तो कहीं से भी क्वेश्चन उठा पटा के पटक देता है। तो प्लीज आप लोग जितना प्रैक्टिस कर सको उतना प्रैक्टिस करो, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी घुमा सकता है। जरूरी नहीं है कि परीक्षा बोर्ड से ही आएगा, परीक्षा अध्ययन से ही आएगा, है ना। जो एनसीईआरटी किताब अच्छे से फॉलो कर रहा है वहां से क्लियर है कि अच्छे नंबर आपके मिल सकते हैं। लेकिन जो डीप में पढ़ेगा ऑब्जेक्टिव, तो वो भी हम लोग लगातार चालीस चालीस पचास पचास क्वेश्चन करा रहे हैं, प्रश्न बैंक करा रहे हैं, है ना, जितना हो सकता है ढूंढ के करा रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन कहीं ना कहीं से तोड़ मरोड़ करके घुमा देता है।
टीचर के लिए तो ठीक है, चलिए वो समझ जाता है क्वेश्चन कैसे बना, लेकिन वो बच्चा नहीं समझ पाता। तो आप जितना प्रैक्टिस करोगे वो आपके लेवल पर है बच्चों, कितना मेहनत कर रहे हो। इसके बाद आज का दूसरा अभिक्रिया है स्टीफन अभिक्रिया। केवल इंपॉर्टेंट रिएक्शन ही करा रहा हूं, इसके पहले आप लोग वीडियो जरूर देख लेना बच्चों। स्टीफन अभिक्रिया में उत्प्रेरक क्या होता है, S N C L two और एच सी एल, ठीक है। स्टीफन एस से S N C L two, Stephen S से S N C L two H C L, इसके द्वारा हमारा यहाँ पे क्या होता है, अपचयन होता है, अपचयन होकर के आईमीन बनता है। देखिए जरा, बेंजोनाइट्राइल का S N C L two और एच सी एल द्वारा अपचयन होकर पहले आईमीन बनता है, जो जल अपघटित होकर के बेंजल्डिहाइड देता है, ठीक है। नाम से पूछा जाता है स्टीफन अपक्रिया, नाम वाले अपक्रिया करा रहा हूं, बाकी आप लोगों की डिमांड के आधार पर बच्चों आपको वीडियोज मिलते रहेंगे, ठीक है। लेकिन यह है कि आपका डिमांड हो और आप उतना मेहनत भी करें, थोड़ा सा रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है, लाइक करके शेयर कर दो तो और भी मन लगता है, ठीक है। तो इसमें देखिएगा अभिक्रिया कैसे संपन्न होगा बच्चों। सबसे पहले क्या करते हैं, बेंजोनाइट्राइल, यानी यहां पर आपका ये बेंजोनाइट्राइल है C six H five C N. तो सबसे पहले आप ले लीजिए benzonitrile C six H five C N, है ना, मतलब बेंजीन से एक हाइड्रोजन जोड़ दो, सी एन जोड़ दो, बेंजोनाइट्राइल है। अब चयन कराएंगे बच्चों एच सी एल की उपस्थिति में। अब चयन में जितना चाहे हाइड्रोजन जोड़ सकते हो, जरूरी नहीं रहता कि यहीं पे लिखो। जैसे मैंने यहाँ S N C L two लिया और एच सी एल ले लिया और एच यहाँ पे जोड़ दिया, जितना चाहिए उतना आप ले लो। तो सबसे पहले हमारा क्या बनाता है, आईमीन। जैसे आपका ये सी सिक्स एच फाइव है बच्चों, इसको रहने दीजिए। यहाँ पे आपका जो सी है और एन है, ठीक है, इन दोनों के साथ एच जोड़ो, तो इसके साथ एच और इसके साथ एच, ठीक, और ये एच सी एल है जो डायरेक्ट यहाँ पर एच सी एल जुड़ जाता है। अब कार्बन का टोटल चार बंद होना चाहिए, तो दो बंद यहाँ पर ऑलरेडी, दो बंद ये बन गया, तो ये आपका आईमीन बनाया, ठीक है। यहाँ पर देखिए आईमीन बन गया। इसके बाद इसका जल अपघटन कराएंगे। क्या करेंगे बच्चों, जल अपघटन एच टू ओ। तो जब ये टूटता है तो एच ओ एच में टूटता है ना, तो यहां पर यदि एल्डिहाइड बनेगा तो केवल और केवल एक ऑक्सीजन की जरूरत है, एक ऑक्सीजन की जरूरत है, तो बना लेगा आपका C C six H five C H O. बाकी कहाँ जाएगा, तो एन एच है, तो एन एच, ठीक है, दो एच यहां से, दो एच यहां से, तो फोर और सी एल, तो ये आपका बन गया बेंजल्डिहाइड, ठीक। तो ये आपका एल्डिहाइड बनाने की अभिक्रिया में स्टीफन अभिक्रिया पढ़ते हो कि बेंजोनाइट्राइल को हम एच सी एल या S N C L two के उपस्थिति में क्या कराते हैं बच्चों, अपचयन कराते हैं। तो पहले क्या बनाता है, आईमीन बनाता है और जल अपघटन के फलस्वरूप आपका एल्डिहाइड यानी बेंजल्डिहाइड बनाता है। केवल ये आपको थोड़ा सा रिवीजन के तौर पर वीडियोस दे रहा हूं, है ना, रिवीजन कर लो बच्चों फटाफट, आप लोग अच्छे तरीके से तैयार करके जाना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन भाई छोड़ नहीं सकते हैं, ठीक है। तीसरा अपक्रिया आज का कैनिजारो अपक्रिया। This is a very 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 important अपक्रिया, और इससे कई बार ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है कि अल्फा हाइड्रोजन विहीन एल्डिहाइड, मतलब जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं रहता, है ना, उस कौन सी अभिक्रिया संपन्न होती है? तो कैनिजारो अभिक्रिया। कैनिजारो अभिक्रिया ऐसे एल्डिहाइड के साथ होती है बच्चों जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं रहता। तो यहां से क्वेश्चन कभी-कभी सीधा डायरेक्ट पूछ देता है, कैनिजारो अभिक्रिया को समझाइए या सीधे अभिक्रिया लिखिए, या कि मान लीजिए आप लोग ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा कि अल्फा हाइड्रोजन विहीन, अल्फा हाइड्रोजन विहीन है ना कौन सा अभिक्रिया होता है, यानी एल्डिहाइड में ऐसा कौन सा अभिक्रिया है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होते वहां संपन्न होता है। कहीं भी क्वेश्चन पूछ दिया जा सकता है, मतलब ऐसे या फॉर्मेल्डिहाइड के साथ कौन सी क्रिया होती है, तो कई प्रकार से क्वेश्चन घुमा सकता है। तो देखो अल्फा हाइड्रोजन विहीन एल्डिहाइड पर 50% NaOH विलयन की क्रिया कराने पर एल्डिहाइड का एक अणु अम्ल में ऑक्सीकृत होता है और दूसरा अणु एल्कोहल में अपचयित हो जाता है। यानी कुल मिलाकर के एक भाग जो है किसमें जाता है, अम्ल में, है ना, HCOO format जो बनाता है, ठीक है, और एक भाग जो हमारा बच्चों क्या बनाता है, एल्कोहल। बिल्कुल सिंपल है, कैनिजारो अभिक्रिया एल्कोहल बनाने की विधि में आप पढ़ते हो, ये एल्डिहाइड से, एल्डिहाइड की रासायनिक अभिक्रिया में इसको पढ़ सकते हो और एल्कोहल बनाने की विधि में। तो कैनिजारो अभिक्रिया वहीं संपन्न होगा जहां अल्फा हाइड्रोजन विहीन एल्डिहाइड होगा, यानी ऐसे एल्डिहाइड जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ना हो। आप सोचो कि सर अल्फा हाइड्रोजन का मतलब क्या होता है, जैसे CHO group है, इसके साथ जो कार्बन जुड़ा होगा उसका पहला हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन। अब इसको थोड़ा सा अभिक्रिया के माध्यम से समझेंगे तभी तो समझ पाओगे किस प्रकार से रिएक्शन होगा। देखिए हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन ना हो, या तो हमारे पास या तो आपका होगा फॉर्मेल्डिहाइड या तो benzaldehyde C six H five C H O, ऐसे दो ही एल्डिहाइड हैं जिसमें हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अब कहोगे सर ये भी तो हो सकता है C H three C H O, ये नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इस ग्रुप के साथ जो कार्बन है इसके साथ हाइड्रोजन है, ठीक है। लेकिन बच्चों यहां पर सी एच ओ है, इसके बाद कार्बन ही नहीं है, इसलिए अल्फा कार, अल्फा कार्बन भी नहीं ना, तो अल्फा हाइड्रोजन है। ऐसे ही ये जो सी एच ओ जिस कार्बन से जुड़ा होगा उसके पास हाइड्रोजन नहीं रहता, तो ये ऐसे हमारे पास एल्डिहाइड है जो अल्फा हाइड्रोजन विहीन है। अब इसकी क्रिया हम किससे कराते हैं बच्चों, सीधा सा NaOH से। अच्छा, इसका दो भाग लेते हैं, जैसे आपका HCHO हो गया और यहां पर आपका C six H five C H O हो गया, ठीक है। तो ये दो भाग लेते हैं, तो जो आपका एक भाग होता है जब NaOH की उपस्थिति में क्रिया कराते हैं तो एक भाग आपका क्या बनाता है, एल्कोहल। तो एक कार्बन का एल्कोहल कैसे बन सकता है, C H three O H, यही तो हो सकता है। फिर आपका एक कार्बन का अम्ल कैसे, एच सी ओ ओ, अम्ल का यहाँ पे एच होता तो आपका Na जुड़ जाएगा, क्योंकि भाई Na कारण है, यहाँ से Na जुड़ेगा, H की जरूरत पड़ेगी लेकिन H है नहीं, ठीक है। ऐसे यहाँ पर जब NaOH लेते हैं बच्चों तो एक भाग आपका जैसे सी सिक्स एच फाइव है, ठीक है। अब यहाँ पे सी एच रहेगा और ओ एच जुड़ेगा, लेकिन यहाँ पे सी एच टू जोड़ना पड़ेगा। अब यहाँ पे सी सिक्स एच फाइव है, आप कहोगे डायरेक्ट अम्ल जोड़ दें तो यहाँ पर सी हो जाएगा और ओ ओ और एक सोडियम हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये एक भाग अम्ल, ये अम्ल का लवण ही है, सोडियम जुड़ गया तो लवण, लेकिन अम्ल वाला भाग है और एक भाग अल्कोहल है। डायरेक्ट बेंजीन रिंग के साथ ओ जोड़ दोगे तो फिनाल बन जाएगा बच्चों। क्या बन जाएगा? फिनाल। कैनिजारो अभिक्रिया बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए कोई भी अभिक्रिया जितने बार आप रिपीट करोगे, जितना रिवीजन करोगे, उतना आपसे बनेगा। तो यदि कैनिजारो अभिक्रिया कहीं से भी घुमा दे भाई तो बनेगा कि नहीं बनेगा? कि अल्फा हाइड्रोजन विहीन वाले में एक भाग आपका अम्ल बनाता है। अब इसके मैकेनिज्म में नहीं जाएंगे, बड़ा लंबा चौड़ा प्रोसेस है। इतना आप समझो कि एल्कोहल बनाएगा तो एक, एक कार्बन का एल्कोहल आपका मेथिल एल्कोहल बनाएगा। कार्बन की बैलेंसी भी ध्यान में रखना है बस। जैसे आप सोचो कि सर हम कैसे जानेंगे बैलेंसी, जैसे हमको एक कार्बन का एल्कोहल बनाना है तो इसमें आप ओ एच जोड़ दो। अब आपको पता है कि इसमें तीन हाइड्रोजन रहेगा ही। जैसे आपका बेंजल्डिहाइड है C H three sorry C six H five है, है ना। अब आप डायरेक्ट ओ एच जोड़ नहीं सकते तो एक कार्बन के साथ ये जोड़ दो। अब कहो कार्बन की बैलेंस टोटल चार, तो दो बंद ये और दो हाइड्रोजन जोड़ दो, ये इस तरीके से, ठीक। तो ये चीज आपको माइंड में फैक्ट थोड़ा सा रखना पड़ेगा, है ना। यदि ये चीज नहीं रखोगे तो कहीं ना कहीं पे दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद अगला है जो हमारा रिवीजन बच्चों, एल्डाल संघनन, ठीक है। एल्डाल संघनन क्या होता है? दो यौगिकों में, दो कार्बोनिल यौगिक हो, उनके बीच क्या होता है? जुड़ाव हो जाता है। देखिए वह अभिक्रिया जिनमें दो समान या विभिन्न कार्बोनिल यौगिक के अणु जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित हो। अब देखिए एल्डाल संघनन में अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित होगा वही क्रिया कराएगा। तो जैसे हमारा एल्डिहाइड है, ये भी एल्डिहाइड है, ये भी एल्डिहाइड है। अब दोनों भिन्न भिन्न भी हो सकते हैं, दोनों समान भी हो सकते हैं। जैसे एक फॉर्मेल्डिहाइड ले लो और एक एसिटल्डिहाइड ले लो, या दोनों की फॉर्मेल्डिहाइड ले लो, या कि दोनों एसिटल्डिहाइड ले लो, है ना। लेकिन ध्यान ये रखना है, ध्यान ये रखना है कि क्या बोला, अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित हो, ठीक है। तनु क्षार NaOH आदि की उपस्थिति में संयुक्त होकर एक नया यौगिक बनाता है जो एल्कोहल और एल्डिहाइड या एल्कोहल और कीटोन दोनों के गुण प्रदर्शित करता है। कहने का मतलब समझे कि दो कार्बोनिल यौगिक के बीच संघनन की क्रिया होती है। संघनन मतलब सीधा जुड़ना, ठीक है, लेकिन उसमें एक कंडीशन है, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। यदि अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो बंध बनाने की क्षमता फिर नहीं रहेगी। अभी अल्फा हाइड्रोजन विहीन वाला यौगिक आपने पढ़ा कैनिजारो अपक्रिया, लेकिन जिसमें अल्फा हाइड्रोजन हो, अल्फा हाइड्रोजन का मतलब ये होता है जैसे ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है, ठीक है, इसके साथ जो हाइड्रो कार्बन है उसके पास हाइड्रोजन होना चाहिए। ये आपका कार्बोनिल ग्रुप है, इसके साथ जो आपका कार्बन है उसके साथ हाइड्रोजन होना चाहिए। यानी किसी भी फंक्शनल ग्रुप के पास जो कार्बन है, किसी भी फंक्शनल ग्रुप के पास जो कार्बन है उस कार्बन से जुड़ा हाइड्रोजन आपका अल्फा हाइड्रोजन कहलाता है, ठीक है। इस रिएक्शन को समझिए बच्चों, acetaldehyde C H three C H O, acetaldehyde है कि नहीं? यहां पर भी देखो C H three C H three C H O. अब इसमें तीन हाइड्रोजन इसलिए जोड़ दिया क्योंकि थोड़ा सा अभिक्रिया को दर्शाना है। अब इसमें कुछ नहीं है, योगात्मक मतलब सीधा इसके साथ जुड़ जाएगा, सीधा। तो जब सीधा जुड़ेगा तो क्या बनाएगा, जैसे यहां पे सी एच थ्री है, सी एच थ्री रहने दो, इस कार्बन के साथ एच जुड़ा है, ओ ऑलरेडी है और एच और आकर के जुड़ गया, ओ एच बना लिया। अब यहां पे डायरेक्ट ये एच तो आपका मान लीजिए इसके साथ जुड़ गया, तो यहां पे कार्बन आएगा, दो हाइड्रोजन इसके पास ऑलरेडी है, फिर आपका सी एच ओ, ठीक है। डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि देखो आपका ये एल्कोहल ग्रुप है, ये आपका एल्डिहाइड ग्रुप है, तो बोला है ना कि भाई या तो एल्कोहल एल्डिहाइड बनाएगा या तो एल्कोहल कीटोन। तो यहां पे आपका दोनों एल्डिहाइड था, तो देखिए यहां पर क्या बना लिया, एक एल्कोहल बना था और एक आपका एल्डिहाइड, तो एल्कोहल एल्डिहाइड बना दिया। तो ये जो अभिक्रिया है ऐसे दो कार्बोनिल यौगिकों के अणुओं के बीच होगा जिन पे अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित हो, क्षार के उपस्थिति में होता है। अभी NaOH की उपस्थिति में कैनिजारो अभिक्रिया भी करा था आपने, एल्डॉल संघनन भी आप NaOH की उपस्थिति में कर रहे हैं। तो यहां पर हम रिवीजन कर रहे हैं बच्चों, सुपर फास्ट रिवीजन है ना, कि फटाफट आपका रिवीजन हो जाए, ज्यादा टाइम ना लगे, ठीक। चलिए आगे चले। अगला जो हमारा अभिक्रिया है साटन बामन अपक्रिया, जो कि बहुत सिंपल है बच्चों। साटन बामन में क्या होता है, एरोमेटिक एमीन की क्रिया हम बेंजोइल क्लोराइड से कराते हैं। साटन बामन अपक्रिया में क्या होता है, एरोमेटिक एमीन, ठीक है, एनिलीन की क्रिया बेंजोइल क्लोराइड से कराते हैं। बहुत ही सिंपल है साटन बामन अपक्रिया। और क्या बनाएगा आप, यदि यहां पर थोड़ा सा देखिएगा बेंजोइलीकरण होगा, जैसे आपका है C six H five, C six H five और एन एच टू, तो ये आपका एनिलीन है। बेंजोइल क्लोराइड का सूत्र C six H five C O C L, ये आपका बेंजोइल क्लोराइड। क्या बच्चों, बेंजोइल क्लोराइड। अब इसमें होगा क्या, सिंपल और कुछ भी नहीं, ये सीधा योग करता है, सीधा योग करता है। जैसे एक एच यहां से निकलेगा और एक सी एल यहां से निकल जाएगा, ठीक। तो सी सिक्स एच फाइव बचा, एन एच। अब इस एन के पास एक हाइड्रोजन निकला है तो बंध बनाने की क्षमता है, तो ये आगे पे सी ओ आकर के यहाँ पे सी ओ और फिर आपका हो जाएगा सी सिक्स एच फाइव, बस यही है एन फेनिल बेंजामाइड है। बिल्कुल सिंपल है, कुछ भी नहीं भाई, कुछ भी नहीं, ठीक है। आप लोगों को कोशिश करूंगा कि ये सारे रिएक्शन आपको टेलीग्राम में दे दूं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, Shiv Coaching Classes के नाम से है, जिसको जुड़ना है तो जुड़ सकते हैं। जितना मेरे से हो सकता बच्चों भरसक प्रयास कर रहा हूं, अब आपकी भी जिम्मेदारी है यार, आप कितना मेहनत करते हो। तो ये हमारा क्या था बच्चों, ये हमारा था एनिलीन, इसका नाम है एनिलीन, ठीक है, एरोमेटिक एमीन है। और ये हमारा है बेंजोइल क्लोराइड। क्या है, बेंजोइल क्लोराइड। इसमें क्रिया हुआ तो H और Cl निकल गए, तो यहां पर बचा हमारा C six H five N H बचा, ठीक है। बाकी ये CO ये है बच्चों, तो C के साथ यहाँ पे द्विबंध के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है, एक बंध के साथ इधर आपका ये रिंग जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये रिंग जुड़ा हुआ है। अब एक बंध आकर के एन के साथ जुड़ जाएगा, एन के साथ, यहाँ पे एन है ना, तो ये एच को हटाया और एन यहाँ पर आ गया। कहने का मतलब यहाँ से Cl हटाया और एन आकर जुड़ जाए, तो एन के साथ आपका कार्बन जुड़ा हुआ है, ठीक। तो इस तरीके से आपका साटन बामन अपक्रिया होता है। स्मिट अपक्रिया में क्या होता है बच्चों, ठीक है, हाइड्रोजोइक अम्ल साथ क्रिया कराते हैं। क्या होता है जब, अब लोग सोचते हैं कि सर क्या होता है जब, कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या होता है जब बेंजोइक अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक से कराई जाती है, बताओ क्या होता है जब बेंजोइक अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक से कराई जाती है। तो जब हाइड्रोजोइक और बेंजोइक अम्ल आपस में क्रिया करते हैं तो एनिलीन बनाता है, सिंपल, और कुछ भी नहीं। इतना याद करना पड़ेगा साटन बामन अपक्रिया में कि जब हमारा हाइड्रोजोइक अम्ल और बेंजोइक अम्ल सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्रिया कराते हैं तो एनिलीन बनता है। क्या बनता है बच्चों, aniline. C six H five C O O H, ये क्या है, बेंजोइक अम्ल, ठीक है। हाइड्रोजोइक अम्ल एच एन थ्री, ठीक, एच एन थ्री। बहुत सिंपल है बच्चों। यहां से देखिए आपका एनिलीन का सूत्र क्या होता है, C six H five N H two, ये आपका एनिलीन है, ठीक है। एन एच टू मतलब दो एच यहां से निकल गया, अब बचा क्या, दो एच यहां से निकल गया ना, क्योंकि एन एच टू जुड़ा है, एन टू बचा, एक एन भी गायब हो गया, यहां पर सी ओ टू बचा, बस खत्म कहानी, यही आपका एनिलीन है। स्मिट अपक्रिया में, स्मिट अपक्रिया में क्या होता है, एक बेंजोइक अम्ल होता है, एक हाइड्रोजोइक अम्ल होता है। सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्रिया कराते हैं, क्या, सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, तो आपका एनिलीन बनता है। क्या बनता है, एनिलीन। ये रिवीजन है बच्चों, माइंड में सेट सेट हो जाना चाहिए। स्मिट अपक्रिया में क्या होता है, एक आपका होता है हाइड्रोजोइक अम्ल और एक होता है बेंजोइक अम्ल, और सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्रिया होती है, एनिलीन बनता है। अगला अपक्रिया देखिए, वोल्फ किश्नर अपक्रिया, यह भी आपका एल्डिहाइड और कीटोन का ही अभिक्रिया है। इसमें प्रबल क्षारक KOH की उपस्थिति में, ग्लाइकॉल विलयन विलायक की उपस्थिति में, ठीक है, इसे गर्म करते हैं तो एल्केन बनता है। अब यहां पर ये हाइड्राजीन से क्रिया करता है, हाइड्राजीन है बच्चों, ये ये क्या है, हाइड्राजीन। आप लोगों को सोचेंगे कि ये क्या है, तो ये हाइड्राजीन है, मतलब हम एल्डिहाइड या कीटोन की क्रिया हाइड्राजीन से कराते हैं, एल्डिहाइड और कीटोन की क्रिया हाइड्राजीन से कराते हैं तो हमारा एल्केन मिलता है। सिंपल है, हाइड्राजीन। क्या बच्चों, हाइड्राजीन। अब इसके क्रिया का सिस्टम मैं आपको समझाता हूं किस प्रकार से हाइड्राजीन से क्रिया करता है। जैसे एल्डिहाइड ही है बच्चों, ये एल्डिहाइड है, C H three C H O, C H O, ये एल्डिहाइड है। अब C H three C O, C H three, ये आपका कीटोन है। इसकी क्रिया हम हाइड्राजीन से कराते हैं N H two N H two. देखिएगा बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है बच्चों।
ये होता क्या है, जैसे पहले ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जुड़ करके H2O निकालता है, तो बचेगा क्या आपका C H three H C. अब यहां से ऑक्सीजन हट गया बच्चों, तो यहाँ पे N आकर के जुड़ जाएगा, N जाकर जुड़ेगा तो N N H two हो जाएगा। ऐसे ही इसमें भी H2 जो है ऑक्सीजन को लेकर के बाहर हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका C H three C H three, फिर आपका कार्बन है बच्चों दो वन के साथ एन एन एच टू हो जाएगा। अगले स्टेप में इसको हम के ओ एच क्षारीय माध्यम में गर्म करेंगे, तो जब गर्म करेंगे तो यहाँ से एन टू निकलेगा, तो हो जाएगा सी एच थ्री और इस कार्बन के साथ दो एच और एच मतलब सी एच थ्री, और एन टू क्या हो गया, बाहर हो गया। यहाँ पर देखो बच्चों, जैसे सी एच थ्री है, इसके साथ दो हाइड्रोजन जुड़ जाएंगे तो सी एच टू और फिर सी एच थ्री, ये भी एल्केन है, मतलब ये बंध बना दो और आपका एन टू गैस अलग हो गया। ये एक लंबी प्रोसेस है वोल्फ किश्नर अपक्रिया में। मतलब एल्डिहाइड और कीटोन की क्रिया हम किससे कराते हैं, हाइड्राजीन से कराते हैं, तो हमारे पास क्या मिलता है बच्चों, एल्केन मिलता है। क्या मिलता है, एल्केन मिलता है। इसके बाद अगला अपक्रिया बच्चों पार्किन अपक्रिया देख लीजिए, ठीक है। सोडियम एसीटेट की उपस्थिति में होता है, बेंजल्डिहाइड एसिटिक एनहाइड्राइड से क्रिया करता है तो सिन्नमिक अम्ल बनाता है। क्या बनाता है, सिन्नमिक अम्ल। अब जिससे सिन्नमिक अम्ल का सूत्र नहीं बन रहा है तो फिर दिक्कत है। सिन्नमिक अम्ल का सूत्र अभी पार्किन अपक्रिया में इतना समझो एग्जाम टाइम में कि हमारा बेंजल्डिहाइड है, इसके साथ एसिटिक एनहाइड्राइड की क्रिया कराई जाती है तो सिन्नमिक अम्ल बनता है, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका हो गया बेंजल्डिहाइड, क्या हो गया बच्चों, ये आपका benzaldehyde C H O benzaldehyde. Acetic anhydride का सूत्र होता है C H three C O, अब दो होते हैं इसके भाग होल ट्वाइस ओ, ठीक है। अब ये करता क्या है, क्रिया करता है बच्चों, जैसे एक एच यहाँ पे जुड़ जाएगा तो C H double one C H और एक आपका सी ओ एच यहाँ से उठेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे टोटल कितने कार्बन है, देखो एक दो तीन चार पाँच, और अभी तीन ही कार्बन बचा, तो एक कार्बन सी एच थ्री और एक सी ओ ओ एच ये बनाता है, अम्ल ही बनाते हैं। तो ये सिन्नमिक अम्ल बनाने की प्रक्रिया है पार्किन अपक्रिया से। बेंजल्डिहाइड एसिटिक एनहाइड्राइड किसके उपस्थिति में, सोडियम एसीटेट की उपस्थिति में, तो आपका बनता है बच्चों सिन्नमिक अम्ल। क्या बनता है, सिन्नमिक अम्ल बन जाता है। बाकी ये मेंडियस अपक्रिया आपका होमवर्क है, और mustard oil, Hofmann mustard oil, ठीक है। कुछ लोग सोचते हैं सर हाफमैन मस्टर्ड ऑयल हुए कि मस्टर्ड ऑयल अपक्रिया, तो कभी कभी मेंडियस अपक्रिया डायरेक्ट दे देता बच्चों। इसमें होता क्या है, एल्किल साइनाइड का आप चयन कराते हैं, ठीक है, तो एमीन बनता है, सिंपल है। एल्किल साइनाइड का आप चयन कराते हैं तो एमीन बनता है। आप चयन में सीधा हाइड्रोजन जुड़ जाता है और कुछ भी नहीं है। एल्किल साइनाइड है, जैसे मान लीजिए मेथिल साइनाइड ही होता, हाइड्रोजन जोड़ देते दो दो, तो आपका ये ठीक है एमीन बन जाता। ये मस्टर्ड ऑयल अपक्रिया काफी महत्वपूर्ण है।
ठीक है, सी एच टू के साथ क्रिया कराते हैं बच्चों। ठीक है, एलिफेटिक प्राथमिक एमीन को सी एच टू और H G C L two के साथ गर्म करते हैं, सरसों के तेल जैसा गंधयुक्त मेथिल आइसोसाइनाइड बनता है। अब मेथिल आइसोसाइनाइड ये कई बार क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है कि किस अभिक्रिया में आइसोसाइनाइड बनता है या मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया में क्या बनता है, तो आपका मेथिल आइसोसाइनाइड या आइसोसाइनाइड बनता है। ठीक है, याद रखना आइसोथायोसाइनेट, ठीक है, आइसोथायोसाइनेट, आइसोथायोसाइनेट, बार बार कर आइसोथायोसाइनेट, आइसोथायोसाइनेट, याद कर लेना बच्चों। बाकी आप लोगों के लिए निरंतर है ना काम में लगा ही रहता हूं बच्चों, बस प्लीज यार आप लोग भी तैयारी करते रहें, खूब मेहनत करें। ठीक है, जितने भी अभिक्रियाएं इसको मैं अपने टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, निश्चिंत रहें। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।